हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Excel में कैसे developer tab ऐड कर सकते हैं। अगर हमें repetitive टास्क को ऑटोमेट करना है या कॉम्प्लिकेटेड calculations को परफॉर्म करना है या फॉर्म्स क्रिएट करना है तो हम ये सब इजीली कर सकते हैं developers tab में अवेलेबल features के थ्रू। ये features एक्सेस करने के लिए हमें developers tab ऐड करना है। तो चलिए अब देखते हैं developer tab कैसे ऐड कर सकते हैं। इधर आप देख सकते हैं कि ribbon में developer tab नहीं है। By default developer tab hide होता है एंड इसे हमें ऐड करना पड़ता है। एंड developer tab ऐड करने के लिए ribbon में कहीं पर भी Right-click करें, इधर से कस्टमाइज दी ribbon पे क्लिक कीजिए एंड पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा। ये पॉपअप विंडो आप शॉर्टकट से भी ओपन कर सकते हैं। उसके लिए कीबोर्ड में ऑल्ट के साथ प्रेस करना है एफ टी। इधर से हमें कस्टमाइज ribbon पे क्लिक करना है। राइट हैंड साइड में Main Tabs के अंदर लिस्ट ऑफ टैब नेम्स हैं एंड आपको जो भी टैब ribbon में ऐड करना है वो इधर से ऐड कर सकते हैं। हमें developer tab ऐड करना है तो इधर से हम डेवलपर पे चेक कर देंगे, उसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे एंड आप देख सकते हैं developer tab ऐड हो गया है एंड ये है कुछ features जो developer tab में हैं। इधर कोड सेक्शन है। कोड सेक्शन से आप VBA applications create कर सकते हैं, Macros क्रिएट कर सकते हैं। Then Add-ins हैं। Add-ins जो प्री डेवलप्ड प्रोग्राम्स है जिसे आप इंस्टॉल करके additional features, functionalities and commands use कर सकते हैं। नेक्स्ट कंट्रोल्स है। कंट्रोल से आप इजीली design forms क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट XML है। यहाँ से आप XML data को इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट कर सकते हैं जो दूसरे एप्लीकेशंस या डेटाबेस से क्रिएटेड किया गया है। तो इस तरह से आप ribbon में developer tab ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share, comment and subscribe कर दीजिए। Thank you.